Okay so hello everyone, आज मैं आप लोग के लिए कुछ नया कलर का वीडियो लेकर आया हूँ। आप लोग ने हमेशा ग्लोबल hair colour का वीडियो तो देखा होगा, बट आज का जो कलर है वो ग्लोबल विथ हाईलाइट, यानी कि ग्लोबल भी होना चाहिए और एक हाईलाइट्स लुक भी आना चाहिए। तो एक ही बार में हमें दोनों लुक कैसे मिलेगा, तो आप लोग प्रोडक्ट देख सकते हो। स्ट्रिक्स का हम लोग ब्लॉन्डर यूज़ कर रहे हैं जो कि हाईलाइट्स का काम करेगा, और ये हम लोग यूज़ कर रहे हैं nine double zero S L'Oreal का, जो कि हमें एक ग्लोबल लुक देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा prilightning है वो आप लोग देख सकते हो कि स्ट्रिक्स का है और काफ़ी बेहतरीन है, ज़्यादा कोई प्राइसिंग नहीं है। और आप लोग इसका स्टेप देख सकते हो कि जो इसका मिक्सिंग रेशो है ये वन इस टू टू है, यानी कि अगर आप लोग 50 ग्राम क्रीम या फिर डेवलपर ले रहे हो तो उसका 100 ग्राम आप लोग लोगे डेवलपर। तो देखिए हम इसमें लिखा हुआ है कि 20 वॉल्यूम से करोगे तो सॉफ्ट हाईलाइट मिलेगा, और अगर ज़्यादा लिफ्टिंग चाहिए तो उसके लिए 30 वॉल्यूम का डेवलपर यूज़ करेंगे। तो चलिए हम आज 20 वॉल्यूम के ही डेवलपर से यूज़ करेंगे क्योंकि हमें एक सॉफ्ट हाईलाइट चाहिए। और फिर उसके बाद में जो नाइन डबल ज़ीरो है उसमें भी देखते हैं कि क्या क्या इंग्रेडिएंट्स है। तो देखिए इस प्रोडक्ट को मैं आप लोग को ओपन करके पहले दिखा देता हूँ कि ये कैसा अंदर से है और किस तरह है। तो स्ट्रिक्स का और Loreal का भी आता है ब्लॉन्डर, तो सेम दोनों ब्लॉन्डर होता है, बस उसमें थोड़ा सा सॉफ्टनेस और ज़्यादा होती है, बट कोई नहीं, इससे भी आप लोग कर सकते हो। तो चलिए अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ क्रीम। तो ये है हमारे पास Loreal का nine double zero S Majirel lift का highlift है। इससे हाईलाइट्स भी कर सकते हो, बट अगर आप लोग को हाईलाइट्स चाहिए तो 30 या 40 वॉल्यूम से करोगे तो हाईलाइट्स मिलेगा, बट हमें इससे ग्लोबल करने वाले हैं तो ग्लोबल के लिए हम लोग यूज़ करेंगे। इसमें जो मिक्सिंग रेशियो हो ये भी same one is to two है, यानी कि जितना ग्राम हम लोग जो भी क्रीम लेंगे हाईलाइट्स का और उतना ही उससे ज़्यादा हम लोग लेंगे डेवलपर। तो इसका प्राइसिंग भी देख लिया आप लोगों ने, ज़्यादा कोई महंगा चार्जेस नहीं है। तो चलिए अब हम इसे करेंगे मिक्स, और मिक्स करके हम लोग अलग अलग हेयर्स पर स्टार्ट करेंगे हम इसे प्रैक्टिस करना और पूरा practical देखेंगे। तो चलिए मैं आप लोग को ट्यूब भी दिखा देता हूँ। तो देखिए जिस तरह बॉक्स का पैकेजिंग है उसी तरह सेम हमारा जो ट्यूब है उसी तरह है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा क्रीम का प्रोसीजर पूरा practical अच्छे से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों उसके पहले जैसे कि आप लोग को पता है कि आप लोग के लाइक के बिना हमारा वीडियो अधूरा है, तो प्लीज़ दोस्तों पहले लाइक कर लीजिए ताकि आप लोग का प्यार मुझे इसी तरह बना रहे और मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियोज़ लाता रहूँ। तो I think आप लोग ने लाइक कर ही लिया होगा। लाइक करने में ज़्यादा समय नहीं लगता क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में तो काफ़ी समय लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम पहले ब्लॉन्डर को मिक्स करना। तो पहले ब्लॉन्डर हम लोग लेंगे। तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि जितना हमें ब्लॉन्डर लेना है उसका डबल हमें लेना है डेवलपर, और इसका मिक्सिंग रेशो है वन इस टू टू। तो चलिए ब्लॉन्डर हम लोग निकाल ले रहे हैं। तो देख सकते हो आप लोग ये एक पाउडर टाइप के बेस में है, इसे इसलिए prilightning बोलते हैं, बहुत लोग इसे ब्लीच भी बोलते हैं, बट इसे ब्लीच बोलना अच्छा नहीं होगा क्योंकि ये स्ट्रिक्स का अच्छी कंपनी का है। इसे आप लोग प्रोफेशनल भाषा में, प्रोफेशनल लैंग्वेज में आप लोग इसे prilightning पाउडर भी बोल सकते हो। तो चलिए हमने इसे निकाल लिया है। अब इसमें हम लोग मिक्स करेंगे डेवलपर। तो डेवलपर हम लोग मिक्स करेंगे 20 वॉल्यूम, और पहले हम लोग क्रीम निकाल लेते हैं जो हमारा Loreal का नाइन डबल ज़ीरो एस वाला है।
और फिर दोनों का रिजल्ट देखेंगे कितना बेहतरीन आने वाला है ग्लोबल विथ हाईलाइट्स का लुक। तो चलिए अब हम इसे क्रीम निकाल लेते हैं। तो क्रीम का ट्यूब भी आप लोग देख सकते हो, हमने इसे निकाल लिया है। थोड़ा सा ज़्यादा नहीं लेना है, जो भी आपका हेयर से उसी के अकॉर्डिंग आप लोग को निकालना है ट्यूब। तो चलिए अब इसमें हम लोग डेवलपर मिक्स करेंगे थर्टी वॉल्यूम। जी हाँ, आप लोग ध्यान रखिए बिल्कुल भी मिसमैच ना हो। इसमें हम लोग थर्टी वॉल्यूम यूज़ कर रहे हैं क्रीम वाले बेस में, और जो हमारा prilightning का पाउडर है उसमें हम लोग ट्वेंटी वॉल्यूम मिक्स कर रहे हैं। आप देखेंगे कौन सा ज़्यादा लिफ्टिंग करता है। जहाँ तक मैं आप लोग को बताऊँ कि जो prilightning पाउडर है वो ज़्यादा लिफ्ट करेगा, क्योंकि वो लिफ्टिंग के लिए ही है। अगर किसी ने मेहंदी वगैरह कराया है और उससे सेम ग्लोबल hair colour चाहिए तो मेहंदी पे कोई ग्लोबल कलर नहीं आता है, तो ब्लीच जो है वो हमें एक अंडर कोट देता है, जिसके बाद हम उस पर कलर डिपॉजिट करके उसे सेम वाला कलर दे पाते हैं। इसीलिए हम ज़्यादातर prilightning का यूज़ करते हैं। तो आप लोग समझ गए जो पाउडर है prilightning उसका हम यूज़ क्यों करते हैं। तो देखिए हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं प्रॉपर तरीके से और हेयर्स पे लगाना चाहूँगा। तो देखिए ये prilightning के पास जो रखा है वो पाउडर वाला है जो हमारा prilightning, और वहाँ पर जो रखा है वो एल जो हमारा है S nine double zero S, वो हमारा जो Loreal का है वो रखा हुआ है। तो चलिए अब हम इसे अलग अलग हेयर्स पर लगाएंगे। तो जिस पे हम prilightning के पाउडर वाला ब्लीच लगाने वाले हैं, जिसे हम prilightning बोलते हैं, उस पर हमने अलग से धागा बांधा है ताकि हमें समझ में आए कि हमारा जो हेयर्स है जिसमें हमने कौन सा क्रीम किस तरह लगाया है, ताकि दोनों मिक्स मैच ना हो। तो हेयर्स भी आप लोग देख सकते हो कि दोनों हेयर्स एकदम नेचुरल ब्लैक की तरह है। ये तीन नंबर के हेयर्स आप लोग बोल सकते हो और एकदम वर्जिन हेयर है, इस पर कोई भी कलर वगैरह नहीं किया हुआ है। तो हमने prilightning लगाना स्टार्ट कर दिया है। और prilightning में हम फिर से आपको बता दूं कि मैंने ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ किया है, ट्वेंटी वॉल्यूम का डेवलपर। और इसे मैं आप लोग को प्रॉपर तरीके से दिखा रहा हूँ कि ऊपर से नीचे अच्छी तरीके से लगा रहा हूँ। अगर प्रॉपर क्रीम नहीं लगा होगा तो पैची लुक आता है, यानी कि कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम, तो हम लोग को ऐसा नहीं करना है, हेयर्स को अच्छी तरीके से मल्सीफाई करते हुए लगाना है। तो चलिए अब हम जो हमारा nine double zero S Loreal का है हाई लिफ्टिंग वाला, उसे भी हम लोग लगा रहे हैं और उसमें हमने यूज़ किया है थर्टी वॉल्यूम। तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होना, उसमें हमने जो ट्यूब वाला कलर उसमें थर्टी वॉल्यूम यूज़ किया है और जो हमारा prilightning वाला जो पाउडर कलर है उसमें हमने किया है ट्वेंटी वॉल्यूम। तो चलिए जैसे कि मैं आप लोगों को बताया कि हाई लिफ्ट देने के लिए हमें हमारा जो prilightning वाला स्ट्रिक्स का पाउडर है वो हाई लिफ्ट देता है, इसलिए ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ किया हूँ। फिर भी उसमें हमें अच्छी खासी हाई लिफ्टिंग मिल जाएगी। तो वो तो आप लोग को फाइनल रिजल्ट में ही पता चलेगा कि कितना बेहतरीन सा रिजल्ट दिया है। तो दोस्तों अगर यहाँ तक आ गए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, नए व्यूवर्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि हम बहुत जल्द ही एक लाख सब्सक्राइबर के फैमिली वाले हो जाएंगे। तो जल्दी जल्दी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक तो ज़रूर करना दोस्तों, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है आप लोग के लिए वीडियो बनाने में, तो I think आप लोग लाइक कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसे चेक करते हैं हेयर्स को। तो हमने थर्टी मिनट्स वेट किया और थर्टी मिनट्स के बाद आप लोग देखिए जो prilightning वाले हेयर्स है उस पर आप लोग देख सकते हो ज़्यादा लिफ्टिंग हुआ है। जैसे कि हमने उसमें ट्वेंटी वॉल्यूम ही यूज़ किया था, जो कि ट्वेंटी वॉल्यूम हमें एक से दो लिफ्टिंग ही देता है, बट हम लोग prilightning use किए हैं तो वो अच्छा खासा लिफ्टिंग दिया है। और नाइन डबल ज़ीरो एस जो दिया था उस पर हमने थर्टी वॉल्यूम यूज़ किया है, जो कि वो चार से पाँच लिफ्टिंग देता है थर्टी वॉल्यूम, लेकिन हमने ट्यूब यूज़ किया है तो वो ज़्यादा लिफ्टिंग नहीं दिया है। तो चलिए अब दोनों को हम लोग अच्छी तरीके से आप लोग क्लोजअप से दिखा दे रहा हूँ। देखिए कितना ज़्यादा लिफ्टिंग आ चुका है। इसे हम लोग वॉश करेंगे शैम्पू और कंडीशनर से अच्छी तरीके से और उसके बाद में आप लोग फाइनल रिजल्ट देखेंगे। तो देखिए हमने वॉश कर लिया है शैम्पू कंडीशनर से और आप लोग देख सकते हो हमने इसे 20 वॉल्यूम वाला जो हमने prilightning यूज़ किया उसका रिजल्ट है और ये नाइन डबल ज़ीरो एस वाला जो नाइन डबल ज़ीरो एस है वो एकदम चॉकलेट टाइप का एक लुक आया है। आप लोग ग्लोबल के लिए इसमें यूज़ कर सकते हो और इसे हम लोग अभी अच्छी तरीके से ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद आप लोग देखिए ग्लोबल विथ हाईलाइट्स का अगर लुक देना हो एक साथ तो आप लोग फॉइलिंग में अच्छी तरीके से ट्वेंटी वॉल्यूम डेवलपर का यूज़ करके ये prilightning को यूज़ करिए हाईलाइट्स की तरह स्ट्रिप्स निकाल कर। देन उसके बाद में आप लोग ग्लोबल के लिए नाइन डबल ज़ीरो एस का ये कलर यूज़ कर सकते हो। थर्टी या ट्वेंटी वॉल्यूम दोनों वॉल्यूम में यूज़ कर सकते हो। और आप लोग को जब दोनों मिसमैच होगा तो स्टाइलिंग करने के बाद देखिए इतना ज़रा बेहतरीन सा रिजल्ट आएगा। कितना बेहतरीन सा रिजल्ट आया आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना। आई थिंक आप लोग को पता चल गया होगा कि ग्लोबल विथ हाईलाइट्स कलर किस तरह किया जाता है। एकदम सॉफ्ट हाईलाइट्स भी मिला हुआ है, जिसे ज़्यादा prilightning ऐसे ज़्यादा गोल्ड वाला हाईलाइट्स चाहिए तो उनके लिए ट्वेंटी वॉल्यूम से करिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आ जाता है। और ग्लोबल के लिए आप लोग नाइन डबल ज़ीरो एस को भी यूज़ कर सकते हैं ऑल हेयर्स पर, और उसका भी काफ़ी अच्छी तरीके से लिफ्टिंग होता है। तो दोस्तों कमेंट ज़रूर करके बताना कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, और दोस्तों आप लोग को किस टाइप्स के हेयर से रिलेटेड वीडियोस चाहिए, किस टाइप के hair colour से रिलेटेड वीडियो चाहिए, कमेंट ज़रूर करना। इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियो आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।